वो घर से निकली था चेहरे पि उसके कजा और आप हैं भाई मौसम जी फोर मैन अलकच्छवा वालों की उर से एका दस पुस्मुद्राएं साध्य बार सबीरे सबीरे वो घर से निकली था चेहरे पि उसके कजा कजा महकी महकी ये कौन आ गई तिरुपा महकी महकी और आप हैं आद्रणी स्री आनन सिंग जी इंजीनियर सहब और आद्रणी स्री जनक बाबू जी आप दोनों लोगों की ओर से एक्यावन पुस्मुद्राएं बहुत बहुत साध्य बार कौन आ गई तिरुपा महकी महकी और हमारे प्रेम भाहिया जो पत्खुरी से हैं एक केश पुस्मुद्राएं हमारे नाल बादक जी को धन्रबाद हालो क्या बात है व्याज जी ठपर अपर कुप पता लिया घट्ची ओगे लिए अरे ना भाल आज तो बड़ी भीड लग रही है क्या बात है अब महाल बनाएगे सनी लूटेंगे एक बार प्रेम से सभी लोग जैगोश करके अपने वाने को प्रभित्र बनाएंगे क्योंकि आज तो बड़ी समाज है बाप प्रेद बाप कित्ती भीड पहली बार देख रही उत्ती भीड सच में माताय बहने एवं भाई बंदू एवं बुजूर्ग लोग जितने भी हैं हमारे और कमेटी की सदसे सभी लोग दोनों हाथ उपर करके जगोश करेंगे सबको मा की कसंदेरी हूं बैया सब खड़े करो हाथ जो जो अपने माता पिता से प्रेम करते हैं वो खड़े करेंगे गोशन, पर अपने मिरी अवाज ब्रभु राम चेंदरो की हैं अवाज ये बार प्रेंच से बोलेंगे, बोलें प्रभू गनेश महराजी की क्या बात है आईए गजल सुनिए महाल बना रहे हूं कभी बे कशी ने मारा ये गजल है नागीत है कोई ये मेरे दर्द की कहानी है मेरे सीने में सिर्फ शौले है मेरे आखों में सिर्फ पानी है तभी तो कहना है कभी बे कशी ने मारा कभी बे कशी ने मारा कभी बे बसी ने मारा कभी बे कशी ने मारा कभी बे बसी ने मारा कहना हैं कि जाम पे जाम पीने से क्या फाइदा जाम पे जाम पीने से क्या फाइदा रात गुजरी तो सारी उतर जाए कि ईय मेरे अलकचुआ वालो सात में बेठ गर पीएंगे तो सारी उमन नश्य में गुजर जाएदा कभी बेक शिन नगाई कभी बसी नगाई कभी बसी नगाई कर दो कर दो इस गजल की लाइने बड़ी अच्छी है गौर से सुनिये गाल कच्वा वालो बन्ना मैं जाके बोलूगी सबको की छोटा कच्वा तो देख आई बड़ा कच्वा में कुछ नहीं रखता है उज्जालों से देशत मुझे हो गई अंधेरों की आदत मुझे हो गई है उज्जालों से देशत मुझे हो गई है अंधेरों की आदत मुझे हो गई है कभी बे कशी ने मारा कभी बेजी ने आई जाई कभी आरे कभी पार लगती रेना जे कभी आरे कभी पार लगती रेना से देख आयले किया तुने मोला दी कर दी आप और यह है हमारे सिरी गोरे लाल जी जिनकी यह साउंड विवस्ता को आप लोग देख रहे हैं सुन रहे हैं आप ही कि और से 21 मुत्रा हैं हमारी सकीगों बहुत बहुत धन्दवाद बहुत बहुत शादुआर साउंड वाले भिया कहना चाहते हूं आप से कि चिक्ची लिखी है खून से स्याही मस समझना और मरती हैं तुमारे साउंड से बच्ची ना समझना कभी आरे कभी पार लगती बेनाजर कभी आरे कभी पार लगती बेनाजर कभी भाय निखी आरे क्ले मुलाजर कभी पेक शे क्वे निम आरे क्वाजर कभी पेकशीनि माजर कभी पेकशीनि माजर तो गाह नहीं सकता तीली कुटनी हो गई है लेकिन हमारे नाल पे बैठे हमारे ललु जी ललु मंचला जी और व्यास गती पे बैठे हमारे व्यास जी श्रीविकास दुमेदी जी इनकी अगर संगत हो तो भई पूरे से बूरे कलकार भी अच्छा गाता है कभी बे कशीने माजा कभी बे बसे माजा जालों से गह्षत मुझे हो गई है अंधेदों की आदत मुझे हो कई है जब प्यार किसकिस ने किया है यहां पर बैया ददव प्रेम किये हो आप नहीं किये तो समझ नहीं पाऊगे कहते हैं प्रेम चाहें कैसा भी हो माता पिता का हो या फिर प्रेम प्रेमिका का जब वो अस्तर आता है जिसमें की दोनों एक दुस्रे से मिल नहीं पाते, जुदाई नहीं सह पाते तो उसी की बात को इस गजल की लाइन में समझा रही हूँ यू जालो से दहशत मुझे हो गई है अंधेरों की आदत मुझे हो गई है मुझे चांद नीने लूठा मुझे चांद नीने लूठा मुझे राशन नीने लूठा मुझे चांद नीने लूठा मुझे पहुंच करके खाना खालें मंज के पीछे बगल पर बाने में खाना खबरा है वहां खाना खा सकती है जो बाहर याद की रह गए हुआ और राम शंकर लंबर्दार स्वामुत्राएं आपकी योर से भी नैना जी के लिए बहुत बहुत शादवार कहना है कि दिल के बाजार में दौलत नहीं देखी जाती भीया कि दिल के बाजार में दौलत नहीं देखी जाती अलकशुआ वालों को लग रहा है मेरी गजल पसंदारी इसलिए कीमत नहीं देखी जाती कभी बेकशी में नमादा और कहना है बेमुरब्बत बेवफा दुनिया है ये अलकचुआ है ये ना बेमुरब्बत बेवफा अलकचुआ गाउंवाले हैं ये है ये गाउं तो क्या मैं शहरवाली हूँ बेमुरब्बत बेवफा दुनिया है ये है ये दुनिया तो क्या मैं दुनिया है ये कभी बे कशीने मादा कभी बेवफा दुनिया है ये दान्स के है बच्छे लोग देख रहें मासी को मासी को मासी को